नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. और Punjab University Chandigarh की तरफ से बहुत ही बड़ी अपडेट लेकर आया हूं। आप सभी को पता है कि यूनिवर्सिटी आपके फरवरी में ऑनलाइन एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रही है और इसको लेकर यूनिवर्सिटी ने गाइडलाइन भी जारी कर दी थी, जिस पे मैंने डिटेल से वीडियो बनाई है। जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी तो पूरी गाइडलाइन में उसको मैंने समझाया है, उसको देख सकते हैं। लेकिन जो स्टूडेंट है उनको एक डाउट अभी तक क्लियर नहीं हुआ है। मैंने काफ़ी कमेंट देखे हैं, जो स्टूडेंट हैं उनको answer sheet सबमिट करने को लेकर अभी भी कुछ डाउट रहते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपके सारे डाउट क्लियर करने वाला हूं आपकी answer sheet को सबमिट करने को लेकर कि किन स्टूडेंट को ऑनलाइन सबमिट करनी है answer sheet, किन को ऑफलाइन सबमिट करनी है पोस्ट ऑफिस में जाके, और क्या टाइमिंग रहेगा। इसमें आपको डिटेल से मैं आपको बताने वाला हूं। आपने जिसने भी ये वीडियो देख ली उसके जो सभी बातें हैं वो समझ में आ जाएगी। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और जो आपका गूगल फॉर्म है कैसा होगा ऑनलाइन जो answer sheet सबमिट करने का, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, किस प्रकार से उसमें आपको answer sheet सबमिट करनी है, क्या-क्या उसमें इन्फॉर्मेशन आपसे पूछी जाएगी। तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा, आपके पूरे डाउट इसमें क्लियर करने वाला हूं answer sheet को सबमिट करने को लेकर। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये आपके ऑनलाइन एग्जाम की साइट होगी, ये यूजी के स्टूडेंट के लिए है, पीजी के स्टूडेंट के लिए भी सेम है, ठीक है। यहाँ पे आपके मॉर्निंग सेशन का टाइमिंग लिखा है और यहाँ पे इवनिंग सेशन का टाइमिंग लिखा है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आपका ऑप्शन दिया गया है अपलोड answer sheet का, ठीक है। किन स्टूडेंट को अपलोड करनी है, चाहे वो प्राइवेट के हो रेगुलर हो, मैं आपको सभी बातें बताऊंगा। और यहाँ पे आपके क्वेश्चन पेपर आ जाएंगे, यहाँ पे आपकी क्लास होगी, ठीक है। यहाँ पे आपका सब्जेक्ट का नाम होगा और उसके बाद यहाँ पे आपकी डेट होगी एग्जाम की। तो यहाँ से आप अपनी जो pdf है वो डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो मॉर्निंग सेशन वाले हैं उनका नौ दस पे आ जाएगा और जो इवनिंग सेशन वाले हैं उनका एक दस पे क्वेश्चन पेपर आ जाएगा, तब वो डाउनलोड कर सकते हैं अपना क्वेश्चन पेपर, ठीक है। और answer sheet अपलोड करने का जो यहाँ पे देख लीजिए, जो गूगल फॉर्म होगा आपका इस प्रकार का होगा। यहाँ पे देख लीजिए जितने भी स्टूडेंट हैं, चाहे वो यूजी के हो या फिर पीजी के, इस प्रकार का आपका गूगल फॉर्म होगा। सबसे पहले आपसे जो है ईमेल एड्रेस मांगा जाएगा आपका, ठीक है। यहाँ पे आपको अपना ईमेल एड्रेस, अ, फिल करना है और उसके बाद यहाँ पे आपका कोर्स, ठीक है, यहाँ पे जो भी कोर्स है आपका यहाँ पे देख लीजिए, जैसे बीए, ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए। और उसके बाद आपकी क्लास, ठीक है, बीए बीएससी बीकॉम, यहाँ पे इस प्रकार से आपको फिल करना है। ये ऑफिशियल है, इसी प्रकार का गूगल फॉर्म जो ऑनलाइन अपनी answer sheet सबमिट करेंगे उनके लिए आएगा। ये जो गूगल फॉर्म है आपका एनवायरनमेंट के एग्जाम के लिए है, जिनका आज एग्जाम है, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो सब्जेक्ट कोड होगा, ठीक है, क्वेश्चन पेपर पे आपके लिखा होगा वो, ठीक है, जो आपकी क्वेश्चन पेपर की pdf होगी उस पर आपको देख लेना है। यहाँ पे आपका सब्जेक्ट का नाम लिखना है आपको और उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए एग्जामिनेशन की डेट आपको यहाँ से फिल करनी है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है और साथ ही साथ यहाँ पे रोल नंबर, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आप फीडबैक दे सकते हो कुछ भी। और उसके बाद आपको 100 एमबी तक की यहाँ पे आप अपनी pdf अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको क्लिक करके अपनी pdf जो है देख लेनी है। इसको एक बार आप ट्राई जरूर कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ पे आपको अंडरटेकिंग पे क्लिक करके, ठीक है, यहाँ पे वही बात लिखी है जो आपको वहाँ पे मैंने बताया था, गाइडलाइन में है। और साथ ही साथ फिर उसके बाद आपको सबमिट कर देना है, ठीक है। एक ही बार आप सबमिट कर पाओगे, तो आप बिल्कुल ध्यान से अपनी answer sheet जो है वो अपलोड करिएगा। और अब मैं आपको ये डाउट क्लियर करने वाला हूँ कि किन किन स्टूडेंट को ऑनलाइन अपनी answer sheet submit करनी है, किन को ऑफलाइन पोस्ट ऑफिस में जाके, ठीक है, और कब तक, ये पूरे डाउट आपके क्लियर करने वाला हूँ। ये डाउट स्टूडेंट के क्लियर नहीं हुए हैं, चाहे वो रेगुलर के हों, रिपेयर के हों या फिर प्राइवेट जो भी स्टूडेंट हो। तो आपकी answer sheet submit को लेकर यहाँ से आपकी गाइडलाइन स्टार्ट होती है। यहाँ पे देखिए, ये जो गाइडलाइन है आपके रेगुलर स्टूडेंट है जो कॉलेज के या फिर डिपार्टमेंट के, उनके लिए है, चाहे वो मॉर्निंग के हो या फिर इवनिंग सेशन के हो। इनको यहाँ से आपके जो कॉलेज होगा उनसे ईमेल आईडी दी जाएगी जिस पे आपको answer sheet अपलोड करनी है, ठीक है। कॉलेज आपको देगा वो ईमेल आईडी, ठीक है। और उसके बाद अगर आपको हार्ड कॉपी सबमिट करनी है तो वो आप अपने कॉलेज में जाके अपनी हार्ड कॉपी सबमिट कर सकते हैं पर्सनली, ठीक है। और इसमें आपको लिखा है कि आपको सबमिट करनी है, दोनों में से एक वे आपको सिलेक्ट करना है, या तो आप ऑनलाइन जो आपका कॉलेज आपको ईमेल आईडी देगा, ठीक है, या फिर पोर्टल कोई भी होगा आपका, उस पर अपलोड करिए, या फिर अपने कॉलेज में जाकर, ठीक है, तो आप अपनी जो answer sheet है वो अपलोड कर सकते हैं। ये है रेगुलर स्टूडेंट के लिए, दोनों में से आपको एक सेलेक्ट करना है, ठीक है। और उसके बाद answer sheet आपको अगर फिजिकली आप जाके अपने कॉलेज में जाके या फिर पोस्ट ऑफिस के जरिए अपलोड करते हैं ये रेगुलर स्टूडेंट, तो इनको जो मॉर्निंग सेशन के हैं इनको 3 बजे तक करनी है और जो इवनिंग सेशन के हैं उनको 7 बजे तक करनी है। ये सभी के लिए गाइडलाइन है। और अगर आप ऑनलाइन करते हो तो आपको 90 मिनट के अंदर जब आपका एग्जाम हो जाएगा कंप्लीट, उसके 90 मिनट के बीच में आपको अपनी आंसर कॉपी है जो वो अपलोड करनी है, जो भी आपको अगर ऑनलाइन करनी है, ठीक है। ये जो पॉइंट है आपके प्राइवेट स्टूडेंट के लिए है और यूएसओएल के स्टूडेंट के लिए है। इनको किस प्रकार से अपनी answer sheet जो है वो अपलोड करनी है, यहाँ पे देख लीजिए। जिनका मॉर्निंग सेशन होगा इनको अपनी answer sheet सिर्फ और सिर्फ हार्ड कॉपी सबमिट करनी है पोस्ट ऑफिस में जाके, या तो स्पीड पोस्ट के जरिए या फिर रजिस्ट्री के जरिए, ठीक है। इनको अपनी answer sheet online submit नहीं करनी जो मॉर्निंग सेशन के स्टूडेंट होंगे, ठीक है। इनको सिर्फ, अ, पोस्ट ऑफिस में जाके अपनी आंसर को जो हार्ड कॉपी होगी वो सबमिट करनी है 3 बजे तक, ठीक है, जो प्राइवेट के मॉर्निंग सेशन के हैं। और जो इवनिंग सेशन के ये स्टूडेंट होंगे प्राइवेट के, ठीक है, इनको अपनी answer sheet जो है वो ऑनलाइन अपलोड करनी है 90 मिनट के अंदर जब आपका एग्जाम खत्म हो जाएगा, ठीक है। आपकी साइट ये रहेगी, यूजी के लिए ये है और पीजी के लिए ये है। और इसके साथ आपको अपना एडमिट कार्ड भी लगाना होगा फ्रंट में, ठीक है। और pdf बना के जैसा मैंने आपको बताया है वहाँ पे आपको ऐसे अपलोड करनी है, जो भी आपका लिंक होगा वहाँ पे आपको मिल जाएगा। और उसके बाद आपको हार्ड कॉपी भी भेजनी होगी जो इवनिंग सेशन के स्टूडेंट है, ठीक है। इनको हार्ड कॉपी भेजनी है, अपना एडमिट कार्ड भी लगाना है उसमें, ठीक है। और आपको हार्ड कॉपी कहाँ पे सबमिट करनी है, अगर किसी दिन जिस दिन आपका एग्जाम है तो पोस्ट ऑफिस बंद हो जाता है, तो आपको अगले दिन जाके 2 घंटे के अंदर आपको पोस्ट ऑफिस में अपनी answer sheet जो है वो सबमिट करनी होगी। जो एड्रेस है वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ। जो आपका जिसमें आप हार्ड कॉपी सेंड करोगे, पोस्ट ऑफिस का जो वो पैकेट होता है उसमें आपको ये भी दोनों बातें लिखनी है, सब्जेक्ट का कोड और एग्जाम का कोड, जो कि आपको क्वेश्चन पेपर पे मिलेगा आपके, ठीक है। और ये आपका एड्रेस होगा जिस पे आपको हार्ड कॉपी सबमिट करनी है। ये सबको अगर कोई ऑफलाइन करना चाहता है जिनका कॉलेज नज़दीक नहीं है तो वो यहाँ पे सबमिट कर सकता है। और जो इवनिंग सेशन के प्राइवेट के स्टूडेंट हैं उनको तो ज़रूर हार्ड कॉपी भी सबमिट करनी है और ऑनलाइन भी सबमिट करनी है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे इंपॉर्टेंट लाइन है ये, ये अपनी जो answer sheet है उसकी pdf बना के खुद की ईमेल आईडी पे सेंड करनी होगी जब आपका क्वेश्चन पेपर खत्म हो गया है तो उसके बाद नब्बे मिनट के अंदर, ठीक है। ये आपका प्रूफ का काम करेगा कि आपने जो अपना क्वेश्चन पेपर है वो सही टाइम पे कंप्लीट कर लिया था और उसी डेट को, ठीक है। ये आपका जो है प्रूफ का काम करेगा अगर कोई भी फ्यूचर में कोई भी इशू हो जाता है, ठीक है। और ये जो लाइन है उन स्टूडेंट के लिए है, जैसे जो इवनिंग में जिनका एग्जाम है प्राइवेट का, उनको ऑनलाइन भी भेजनी है और हार्ड कॉपी भी भेजनी है, तो दोनों में अंतर नहीं होना चाहिए, ठीक है। दोनों answer sheet सेम होनी चाहिए, उनकी क्रॉस वेरीफाई होगी, ठीक है, आपकी answer sheet हार्ड कॉपी के साथ, ठीक है, जो आपने इवनिंग स्लॉट वाले स्टूडेंट है जो, ठीक है, जो इवनिंग में जिनका एग्जाम होगा उनके लिए लाइन है ये, ठीक है। तो नहीं तो आपकी जो रिजेक्ट हो सकती है अगर कोई भी डिफरेंस पाया गया जो आपने ऑनलाइन भेजी है या हार्ड कॉपी में जो answer sheet भेजी है, क्योंकि स्टूडेंट ऐसा करते हैं कि वो, अ, answer sheet अपनी सबमिट कर देते हैं टाइम पे ऑनलाइन, और जो हार्ड कॉपी होती है उसमें चेंज करके लिख के बाद में जैसे सेंड करोगे अगले दिन, जैसे दो घंटे के अंदर, तो उसमें वो चेंज कर सकते हैं। इसलिए इन्होंने ये लाइन, लाइन बोली है कि आपकी क्रॉस वेरीफाई होगी हार्ड कॉपी के साथ जो आपने सॉफ्ट कॉपी भेजी है, ठीक है। तो ये इवनिंग स्लॉट वाले स्टूडेंट के लिए थी। तो यहाँ पे मैंने आपकी पूरी गाइडलाइन जो है डिटेल से बता दी है सबमिट करने की, किन किन स्टूडेंट को ऑनलाइन करनी है, किन को ऑफलाइन अपनी हार्ड कॉपी सबमिट करनी है, ठीक है। अगर फिर भी आपका कोई डाउट रहता है तो एक बार वीडियो को देख लीजिए ध्यान से, फिर भी डाउट रहता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपका डाउट क्लियर किया जाएगा। वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।